दोस्तों, यदि आप गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, चाहे आप केंद्र सरकार की नौकरी करते हो या फिर किसी राज्य सरकार की, क्या आपको पता है कि आपको कितने तरह की लीव मिल सकती है, कितनी तरह की छुट्टियाँ आपको सर्विस में मिल सकती हैं, या फिर कोई भी छुट्टी आप कितने दिनों तक ले सकते हैं। प्रायः अगर इन चीजों की जानकारी हमें नहीं होती है तो हम विभिन्न प्रकार की छुट्टियाँ जो केंद्र सरकार हमें देती है उसका लाभ नहीं उठा पाते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में हम देखेंगे कि एक गवर्नमेंट employee को कितनी तरह की छुट्टियाँ मिल सकती हैं और कितने दिनों के लिए मिल सकती हैं, और जो छुट्टियाँ एडमिसिबल हैं वह किन शर्तों पे उन्हें मिल सकती हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको अर्न्ड लीव मिलता है और अर्न्ड लीव आप अर्न करते हैं। हर साल फर्स्ट जनवरी और फर्स्ट जुलाई को आपको 15-15 दिन के लिए छुट्टियाँ आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दी जाती हैं और पूरे सर्विस करियर में आप 300 दिनों तक के लिए अर्न लीव जमा भी कर सकते हैं। जब आप रिटायर होते हैं तो इसके बदले में आपको पैसे मिल जाते हैं। एक खास बात यह है कि ये जो अर्न लीव है ये एलटीसी जाने के दौरान जो 10 दिन की आप छुट्टियाँ इनकैश करवाते हैं उसके एडिशन में है, उसको इसके साथ कभी भी जोड़ा नहीं जाता है। इसलिए बिंदास होकर एलटीसी का जो 10 दिन का लीव इनकैशमेंट होता है वो लीजिए और वो छुट्टी भी लीजिए, क्योंकि उसके अलावे आप 300 दिन जमा कर सकते हैं अपने टोटल सर्विस के दौरान। और अर्न लीव के बारे में एक खास बात यह है कि आप एक बार में लगातार मैक्सिमम 180 डेज यानी कि 6 महीने तक अर्न लीव पर रह सकते हैं। अर्न लीव के अलावा जो दूसरी जो इंपॉर्टेंट छुट्टियाँ हैं जो आपको मिलती हैं वो हाफ पे लीव है। और आपको पता है कि all government servants are entitled to 20 days of HPL for every completed year of service. हर साल 20 दिन की एचपीएल आपको मिलती हैं। और एचपीएल के साथ खास बात यह है कि HPL can be availed with और विदाउट मेडिकल सर्टिफिकेट, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हेड ऑफ द डिपार्टमेंट इस बात पर जोर डालते हैं कि एचपीएल हमेशा मेडिकल सर्टिफिकेट के साथ ही लिया जा सकता है, बट ये सच नहीं है। एचपीएल आपको मिल सकती है मेडिकल सर्टिफिकेट के साथ भी, मेडिकल सर्टिफिकेट के बगैर भी।
तो ये दो तरह की छुट्टियाँ हो गई। अब बात करते हैं तीसरी छुट्टी जिसको हम लोग कहते हैं कम्यूटेड Leave. कम्यूटेड Leave को बहुत अच्छी तरह से समझिएगा। This leave is granted on medical certificate normally. Commuted leave not exceeding half the amount of half pay leave due can be taken on medical certificate. Up to a maximum of 90 days can be taken during the entire service without medical certificate, where such leave is utilized for an approved course of study certified to be in university interest. कहने का मतलब यह है कि कम्यूटेड Leave हमेशा टू इज टू वन के रेशियो से मिलता है और पूरी सर्विस के दौरान मैक्सिमम 90 डेज की लीव, कम्यूटेड Leave आप ले सकते हैं विदाउट मेडिकल सर्टिफिकेट। शर्त इसकी यह है कि आप किसी कोर्स ऑफ स्टडी के लिए ये कम्यूटेड Leave लिए हों। इसके अलावा यदि आप सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट की फीमेल employee हैं तो आप यदि Maternity Leave के ऊपर हैं तो Maternity Leave के खत्म होने के बाद इन कॉन्टिन्यूटी 60 डेज की कम्यूटेड Leave भी ले सकती हैं और इसके लिए आपको कोई मेडिकल सर्टिफिकेट देने की जरूरत नहीं है। और यदि आप यहाँ देख सकते हैं कि up to a maximum of 60 days can be granted without medical certificate to a female employee with less than 2 living children on adoption of a child less than 1 year old. यदि आपने एक साल से कम किसी बच्चे को गोद लिया है और आपके दो बच्चे से कम हैं आपके पास बच्चे, तो उस कंडीशन में भी आपको 60 दिन का कम्यूटेड Leave मिल सकता है। दोस्तों, हमने तीन तरह की छुट्टियाँ देखी हैं अब तक, earn leave, half pay leave और कम्यूटेड Leave. ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल है, इसलिए इस वीडियो को जरूर आप सेव कर लें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके फायदे की और भी बहुत सारी वीडियो इस पर आती रहती हैं और पहले भी आई हुई हैं, आप वह भी देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन जरूर दबा दीजिए। इससे फायदा ये होगा आपको कि आप आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन लगातार देखते रह पाएँगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं leave not due, very important. ये भी एक छुट्टी है जो आपको मिलता है, लीव नॉट ड्यू, यानी कि आपके पास छुट्टी कोई बाकी ही नहीं है, फिर भी आप लीव ले सकते हैं। तो इसके बारे में कहा गया है कि leave not due is granted when there is no half pay leave at credit and the employee request for grant of leave not due. यदि आपके पास आपके क्रेडिट में जितने भी हाफ पे लीव हैं अगर वो खत्म हो चुकी हैं तो आप लीव नॉट ड्यू के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
और यह भी कहा गया है इसके बारे में कि it may be granted without medical certificate in continuation of maternity leave and may be granted without medical certificate to a female employee with less than two children on adoption of a child less than one year old. यानी कि ये जो लीव नॉट ड्यू है, ये भी Maternity Leave के कॉन्टिन्यूएशन में भी फीमेल employee को मिल सकता है। और यदि उन्होंने कोई बच्चा अडॉप्ट किया है, यदि उनके पास दो बच्चों से कम बच्चे हैं पहले भी, तब भी लीव नॉट ड्यू उनको मिल सकती है। और ये लीव नॉट ड्यू जो है, ये पूरी सर्विस में आपको मैक्सिमम 360 डेज के लिए मिल सकता है। तो लीव नॉट ड्यू 360 डेज आपकी मिल सकती हैं आपको पूरे सर्विस के दौरान। इसके अलावा Maternity Leave होता है और Maternity Leave जो है ये 180 डेज के लिए मिलता है यदि आपके दो से कम बच्चे हैं। और Maternity Leave सिर्फ विमेन गवर्नमेंट employee को मिलती है, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन एक कंडीशन और भी है, यदि किसी महिला का ईश्वर न करे मिसकैरेज हो जाए या एबॉर्शन हो जाए, तो उस कंडीशन में उनको 45 दिन की छुट्टी मिल सकती है पूरी सर्विस के दौरान। ये याद रखिएगा, यदि ये कई लोगों को इसकी जानकारी नहीं होती है, तो यदि किसी महिला का मिसकैरेज हो गया या एबॉर्शन हो गया तो उस कंडीशन में टोटल सर्विस में 45 डेज की Maternity Leave उनको मिल सकती है। इसके अलावा पुरुषों को पैटर्निटी लीव मिलती है और ये आप देख सकते हैं, a male employee with less than two surviving children may be granted paternity leave for a period of 15 days during the confinement of his wife. Paternity leave जो है वो 15 दिन के लिए मिलती है और पुरुष employee को भी मिल सकती है। खास बात यह है कि paternity leave shall not be debited against the leave account and may be combined with other kind of leave as in case of maternity leave. जिस तरह से Maternity Leave को दूसरे लीव के साथ कंबाइंड किया जा सकता है, उसी तरह से पैटर्निटी लीव जो पुरुषों को 15 दिन मिलती है जब उनकी वाइफ कंफाइनमेंट की कंडीशन में होती हैं, तब तो इसको भी दूसरी छुट्टियों के साथ कंबाइंड किया जा सकता है। पैटर्निटी लीव 15 दिन के लिए आपको मिल सकती है। इसके अलावा Study Leave बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कई लोगों को जानकारी नहीं होने के कारण Study Leave मिल नहीं पाता है। तो किसी भी गवर्नमेंट employee को Study Leave किस तरह का एडमिसिबल है ये देख लीजिए। सबसे पहली बात तो यह है कि Study Leave पाने के लिए आपको कम से कम कंटिन्यूअसली पांच साल की सर्विस देनी होगी, उसके बाद ही आपको Study Leave मिलेगा।
और Study Leave मिलेगा कितना? तो ये देखिए मैक्सिमम 24 मंथ्स। यदि आप Study Leave अप्लाई करते हैं तो मैक्सिमम 24 महीने यानी कि दो साल के लिए आपको Study Leave मिल सकती है। और यदि आप सेंट्रल हेल्थ सर्विसेज ऑफिसर्स हैं जैसे डॉक्टर्स, तो उन लोगों को 36 महीने की Study Leave मिलती है, दूसरों को इतनी नहीं मिलती, दूसरों को 24 महीने की मिलती है। और Study Leave जो है ये भी आपके लीव अकाउंट में ऐड नहीं होता है, ये आपकी छुट्टियों के अलावा है, एक्स्ट्रा लीव है और इसको किसी दूसरे लीव के साथ आप कंबाइंड भी कर सकते हैं। इसके अलावा ये देखिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में बहुत कम लोगों को जानकारी होती है। Extraordinary leave is granted to a government servant when no other leave is admissible or when other leave is admissible but the government servant applies in writing for extraordinary leave. Extraordinary leave government servant को तब मिलता है जब उनके लीव अकाउंट में किसी भी तरह की छुट्टी ना बची हो, तो उस कंडीशन में वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव ले सकते हैं। या अगर आपके अकाउंट में छुट्टियाँ बची भी हैं लेकिन इन राइटिंग अगर आप रिक्वेस्ट करते हैं कि आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव दिया जाए तो आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव मिल सकती है। खास बात यह है कि extraordinary leave cannot be availed concurrently during the notice period. यदि आपने सर्विस छोड़ने के लिए नोटिस दिया हुआ है या फिर आप वॉलंटरी रिटायरमेंट पे जा रहे हैं या फिर आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव पहले ले चुके हैं, ऐसी कंडीशन में यह कहता है कि EOL may also be granted to regularise of absence without leave retrospectively. यदि नोटिस पीरियड में है, वॉलंटरी रिटायरमेंट पे जा रहे हैं, तब तो आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव नहीं मिलेगी। लेकिन यदि आप पीछे एब्सेंट रहे हैं और उनको रेगुलराइज करने के लिए आपके पास छुट्टियाँ नहीं हैं, तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव लेकर के आप उसको रेगुलराइज भी करवा सकते हैं। इसके अलावा आपका CL है, जनरली गवर्नमेंट सर्वेंट को आठ दिन का CL मिलता है और ये जो CL है इसको किसी दूसरे लीव के साथ कंबाइन नहीं कर सकते आप, लेकिन स्पेशल कैजुअल लीव के साथ या फिर वेकेशन के साथ आप जरूर इसको कंबाइन कर सकते हैं। और यदि आपने कैजुअल लीव ली है और उसके आगे पीछे संडे है या पब्लिक हॉलिडे है या रिस्ट्रिक्टेड हॉलिडे है या वीकली ऑफ है, तो फिर उसको आप प्रीफिक्स या सफिक्स के रूप में जरूर ले सकते हैं। कैजुअल लीव की ये एक खासियत है। और एक बात और, अगर आप कैजुअल लीव पर में एलटीसी पे जाना चाहते हैं तो ऐसा भी आप कर सकते हैं, ये आपको छूट है। इसके अलावा दसवां जो लीव है वो है चाइल्ड केयर लीव, जो प्रायः विमेन employee को मिलता है और ये 730 दिन के लिए मिलता है पूरे सर्विस के दौरान।
खास बात यह है कि आपका बच्चा जब तक 18 साल का हो जाए उससे पहले ही आपको चाइल्ड केयर लीव लेनी पड़ती है। एक बार बच्चा 18 साल से ऊपर के एज का हो गया तो उसके बाद आपको CCL नहीं मिलेगा, इसलिए वुमेन एम्प्लॉइज का खास ध्यान रखें। इसके अलावा एक और लीव आपको मिलता है, वो है हॉस्पिटल लीव। और hospital leave is admissible to group C employees whose duties involve handling of dangerous machinery, explosive material, poisonous drugs and performance of hazardous tasks and group D employees. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्रुप सी एम्प्लॉयज और ग्रुप डी एम्प्लॉयज को मिलता है, खास करके उन लोगों को जो डेंजरस टाइप ऑफ ड्यूटीज करते हैं, जैसे मशीनों में या एक्सप्लोसिव में या पॉइजनस ड्रग्स के साथ में जिनका काम है, तो ऐसे लोगों को हॉस्पिटल लीव मिलता है और पूरी सर्विस के दौरान उनको ये 28 महीने तक की हॉस्पिटल लीव मिल सकती है। इसके अलावा vacation department staff leave entitlement भी देख लेते हैं। और ये जो लीव है, this leave entitlement of employees of vacation department. Vacation department किसको कहते हैं? Department where regular vacations are allowed during which those serving in them are permitted to be absent from duty. जैसे टीचर का जॉब होता है, वेकेशन डिपार्टमेंट का जॉब होता है, तो ऐसी स्थिति में उनको जो EL मिलता है वो वैसे ही मिलता है जो किसी नॉन वेकेशन डिपार्टमेंट में मिलता है। तो वो पूरे 30 दिन की तो नहीं हो सकती, लेकिन 10 दिन का EL इनको एडमिसिबल होता है। इसके अलावा देखिए स्पेशल डिसेबिलिटी लीव होती है और special disability leave admissible to all employees when disabled by injury intentionally or accidentally inflicted or caused in or consequence of duty performance of official duties. यदि आप ऑफिशियल ड्यूटी पे हैं या ड्यूटी पीरियड के दौरान यदि किसी भी एम्प्लॉय को इंजरी हो जाती है जिसकी वजह से डिसेबिलिटी उसकी हो जाती है, चाहे वो एक्सीडेंटली हुआ हो चाहे इंटेंशनली हुआ है, तो उनको स्पेशल डिसेबिलिटी लीव भी दी जाती है। इसके अलावा एक और लीव है, ये देखिए, इसके इससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये जो स्पेशल डिसेबिलिटी लीव है ये आपको मैक्सिमम 24 मंथ्स तक मिल सकता है। दोस्तों, मैं समझता हूँ कि आपको जरूर आनंद आ रहा होगा, क्योंकि सर्विस तो हम करते हैं but different types of leave जो हमें मिलना चाहिए और कितने पीरियड के लिए मिलना हो चाहिए, वो यदि हमारी जानकारी में नहीं होता है तो हम उसका फायदा नहीं उठा पाते हैं। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
अब आइए चाइल्ड एडॉप्शन लीव के बारे में बात करते हैं। Child adoption leave is granted to female employees with fewer than two surviving children on valid adoption of a child below the age of one year for a period of 135 days immediately after the date of valid adoption. कोई भी महिला employee यदि उनके पास दो सर्वाइविंग बच्चों से कम बच्चे हैं तो वो एक साल से कम उम्र के बच्चे को एडॉप्ट कर सकती हैं, गोद ले सकती हैं, और जिस दिन उन्होंने वैलिड एडॉप्शन किया उसके बाद 135 दिन तक उनको चाइल्ड एडॉप्शन लीव मिलेगा। और ये जो चाइल्ड एडॉप्शन लीव है, it may be combined with leave of any other kind, leave not debited against the leave account. ये आपके लीव अकाउंट से नहीं करता है, ये आपके लीव अकाउंट में जो लीव ड्यू है उसके अलावे होता है। इसके अलावा प्रोबेशनर जो ड्यूटी पे होते हैं, प्रोबेशनर जो किसी नौकरी में होते हैं, उनको क्या लीव मिलता है देखिए, तो a person appointed to a post on probation is entitled to all kinds of leave admissible under the rule to a permanent servant according to his appointment is against a permanent post. यदि आप परमानेंट पोस्ट के अगेंस्ट में अपॉइंट हुए हैं और यदि आप प्रोबेशन पे हैं तो आपको वही सारी सुविधाएं मिलेंगी छुट्टी के संबंध में जो एक परमानेंट सर्वेंट को मिलती है, उससे कम कुछ भी आपको नहीं मिलेगा। और जो लोग अप्रेंटिस होते हैं उनके लिए जनरली लीव मेडिकल सर्टिफिकेट पे मिलता है और on leave salary equivalent to half pay for a period not exceeding one month in any year of apprenticeship. ये कहता है कि अप्रेंटिस पे अगर आप हैं किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में तो उस कंडीशन में आपको मेडिकल सर्टिफिकेट देने के ऊपर ही आपको छुट्टी मिलेगी और not exceeding one month in any year of apprenticeship. दोस्तों, आप किस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे जरूर बताएं, जो आपके फायदे की हो, हम उसी तरह का वीडियो आपके लिए बनाएंगे। All the best.